अब जोग इत्वार के दिन सब लोग दिल्ली के लोग बैठ के तै करते हैं कि लोकडाउन को आगे बढ़ाना है कि नहीं बढ़ाना बढ़ाना है तो कितना बढ़ाना है अब ही जो मौजूदा लोकडाउन है वो कल सुबह पाँच बजे खतम हो रहा है आज फिर से हम सब दिल्ली के लोगों को टै करना है कि लोकडाउन बढ़ना चाहिए या नहीं बढ़ना चाहिए अनलॉक होना चाहिए नहीं होना चाहिए हम सब लोगों को मिलके ये टै करना है अप्रैल के महीने में जब ये सेकंड वेव पूरे देश के अंदर आई थी इतनी खतरनाक वेव थी दिल्ली सबसे पहला राज्जे था जिसने हम सब लोगों ने ये देखा कि ये वेव बहुत खतरनाक है और सबसे पहले लॉक्डाउन देश के अंदर दिल्ली में लगाया गया उस वक्त ऐसा लग रहा था जब ये वेव आई थी और इतनी तेजी से केसे बढ़ रहे थे लेकिन एक महीने के अंदर 20 अपरेल को हम लोगों ने लॉक्डाउन लगाया था लगबग एक महीने के अंदर आप सब लोगों के दिल्ली के लोगों के अनुशासन और दिल्ली के लोगों की मेहनत और संघर्ष की वज़े से आज कोरोना की ये वेव जो कि सबसे खतरनाक थी अभी तक ये कमजोर होती नजर आ रही है मैं ये नहीं कहूंगा कि हमने यो धजीत लिया है अभी काफी बाकी है लेकिन अब हम ऐसा लग रहा है कि इसके उपर काबो पाते हुए नजर आ रहे हैं अप्रेल के महीने में एक दिन ऐसा आया था जब संक्रमंदर 36 प्रतिशत पहुँच गई थी यानि कि सौ लोगों के हम टेस्टिंग करते थे तो 36 लोग उसमें पॉजिटिव मिलते थे पिछले 24 घंटे का मैं आपको आकड़ा बताऊं तो ये संक्रमंदर धाई प्रतिशत के भी नीचे चली गई है यानि कि अब सौ लोगों की हम टेस्टिंग करते हैं तो उसमें धाई लोग संक्रमित पाए जाते हैं और साड़े सतानुए लोग ठीक पाए जाते हैं इसमातिम संक्रमन काफी कम हो गया दिल्ली के अंदर अप्रेल के महीने में एक दिन ऐसा था जब 28,000 केस एक दिन में आए थे 28,000 पिछले 24 घंटे में 1600 केस पाए गया हैं दिल्ली के अंदर 28,000-1600 तो दिल्ली के अंदर करोना की रफ़तार काफी कम हुई है पिछले एक महिने में कई सारी समस्याइं आई उन सारी समस्याओं का हम सब लोगों ने मिल के मकाबला किया दिल्ली के दो करोड लोगों ने एक परिवार की तरह मिल के मकाबला किया खास कर ऑक्सीजन की बहुत बड़ी समस्या आई थी लेकिन सब ने मिलके इसमें सब का सहयोग मिला दिल्ली के लोगों ने केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोट ने दिल्ली हाई कोट ने सब ने सहयोग किया और ऑक्सीजन की समस्या का भी समाधान निकला अब वैक्षिन की बड़ी प्राब्लम आ रही है वैक्षिन की बहुत कमी महसूस हो रही है लेकि मुझे विश्वास है जैसे हमने बड़ी-बड़ी समस्याओं का समधान किया है ऐसे वैक्षिन की समस्या का भी समधान निकलेगा हम मिलके निकालेंगे वैक्षिन की जो कमी हो मुझे पूरी विश्वास है इस कमी को भी हम सब लोग मिलके ठीक करेंगे इस दोरान पिछले एक मेने हमारे डॉक्टर्स और नर्सेज कई-कई दिनों तक नी सोये हैं कई-कई दिनों से घर नी गए हैं उनोंने जबरदस्त कान किया इन में से कुछ डॉक्टर्स और नर्सेज शहीद भी हो गए उनकी शहादत को मैं पूरे दिल्ली के सभी लोगों के तरफ से सलाम करता हूँ हम कर्जदार हैं उनके उनका कर्ज हम नहीं चुकता कर सकते लेकिन फिर भी दिल्ली सरकार उनके परिवार को मदद करने के लिए एक एक करोड रुपए की राशी देती है आप लोग देख रहे होगे मैं रोज किसी ना किसी के घर जाता हूँ ऐसे किसी व्यक्ति ऐसे किसी डॉक्टर नर्स या ऐसे किसी के घर जो शहीद हो गए नहीं हुआ है और अभी भी हजार से जादा केस आ रहे हैं तो पिछले 24 घंटों में मैंने खूब लोगों से पूछा क्या करना चाहिए जो भी निरने होगा हम मिल के लेंगे दिल्ली के लोग मिल के निरने लेंगे तो एक आमराई ये बन रही है लोगों की कि एक हफ़ते के लिए लॉक्डाउन और बढ़ा देना चाहिए क्योंकि अभी अगर लॉक्डाउन खोल दिया और जो जो कुछ हमने पिछले एक महिने की इतनी कड़ी महनत संघर्ष और त्याग की वज़े से पाया है कहीं वो खतम ना हो जाए तो सब की आमराई ये है कि एक में एक हफ़ते के लिए और लॉक्डाउन खोल देना चाहिए तो दिली सरकार ने ये निरने लिया है कि एक हफ़ते के लिए लॉक्डाउन और बढ़ाया जा रहा है अगले सोंगवार 31 तारिख की सुबह 5 बजे तक के लिए लॉक्डाउन बढ़ाया जा रहा है अगर केसिज के घटने का सिलसिला इसी तरह से जारी रहा अगले एक हफ़ते भी मेरा आप सब लोगों से अपील है निवेदन है जैसे आपने अभी तक सहयोग किया आपने अभी तक कठोर अनुशासन का पालन किया लॉक्डाउन का फॉलो किया इसी तरह से आप आगे भी जारी रखेंगे करोना के नियमों को आगे भी फॉलो करेंगे अगर इसी तरह से केसिज के कम होने का सिलसला जारी रहा तो 31 तारिक से फिर हम अनलॉक की प्रक्रिया चालो करेंगे एक दम से अनलॉक करना ठीक नहीं रहेगा तो वो भी धीरे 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 कुछ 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 गती विधियों को 31 तारिक से फिर हम खोलना चालो करेंगे लेकिन अभी सब की राए के मताबिक मैं दिल्ली के लोगों की राए के मताबिक एक हफ़ते के लिए हम लोग लॉक्डाउन और बढ़ाने जा रहे हैं इस वक्त हमारी सबसे टॉप प्रायरिटी है कि किस तरह से दिल्ली के दो करोड लोगों को वैक्सिन जल्द से जल्द लगाई जा सके हमने दिल्ली में सारी विवस्था बना लिये कि तीन महिने के अंदर दिल्ली के सब लोगों को हम वैक्सिन लगा सकते हैं लेकिन वैक्सिन क कमी है पूरे देश के अंदर कमी है कहा जा रहा है कि तीसरी वेव आएगी तीसरी वेव आएगी हमें तीसरी वेव का पूरी शिद्दत के साथ तैयारी करनी है तो हमारी पहली प्राथमिक्ता तो ये है कि वैक्सिन लग जाए अगर वैक्सिन लग गई तो शायद तीसरी उसे हम लोग बच सकें तो एक तरफ तो हम सब को वैक्सिन लगाने की तैयारी कर रहे हैं जल्द से जल्द लगाने की तैयारी कर रहे हैं सब के सामने कोशिश कर रहे हैं कि जहां से भी हो सके किंदर सरकार से दूसरी कंपनियों से कंपनियों से भी सबसे मैं खुद बात कर रह पर दिया है। ये सब तैयारियां वो भी साथ साथ चल रही हैं लेकिन भगवान ना करे कोई तीसरी विव आए भगवान करे कि सब लोग सुक शांती और स्वस्त रहें नमस्कार